हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है Chi Square Test. ठीक है, तो आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि Chi Square Test के थ्रू कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम फार्मूला देखते हैं। देखो, काई स्क्वायर का फार्मूला होता है ओ माइनस ई का स्क्वायर डिवाइड बाई ई, जहाँ पे हमारा ओ की जो वैल्यू होता है ये होता है ऑब्जर्वेशन फ्रीक्वेंसी और ई होता है हमारा एक्सेप्टेड फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो हमारे क्वेश्चन के अंदर ऑब्जर्वेशन की वैल्यू दिया जाता है ऑलरेडी। ठीक है, हमें डायरेक्ट कैलकुलेट करना पड़ता है ई की वैल्यू। ठीक है, तो इस ई की वैल्यू को कैलकुलेट करने के बाद आपको ओ माइनस सी का स्क्वायर डिवाइड बाई ई की वैल्यू कैलकुलेट करना पड़ता है। ठीक है, ठीक है, तो ये हमारा काई स्क्वायर का होता है ओरिजिनल फार्मूला। ठीक है, उसके बाद देखो डिग्री ऑफ फ्रीडम आपको कैलकुलेट करना पड़ता है। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम का फार्मूला होता है R minus one multiply C minus one. ठीक है, जहाँ पे हमारा आर जो है नंबर ऑफ रो है, सी जो है हमारा नंबर ऑफ कॉलम्स है। ठीक है, तो आर में से वन को आप माइनस कर लोगे और सी में से माइनस वन करोगे और फिर उन दोनों में मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा डिग्री ऑफ फ्रीडम। ठीक है, तो चलो इसके ऊपर हम एक क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड, मेरा ये क्वेश्चन है, देखो इसमें five percent level of significance पे हमें hypothesis को टेस्ट करना है। ठीक है, जिसमें हमारा काई स्क्वायर की देखो टेबुलर की वैल्यू दिया है nine point four eight seven seven three. ठीक है, तो, तो देखो इस काई स्क्वायर वैल्यू से हम अपने आंसर को कंपेयर करते हैं। ठीक है, अगर हमारा आंसर इस वैल्यू से कम आता है तो हम Null Hypothesis को एक्सेप्ट करते हैं। अब देखो आपको डेटा इस टाइप से दिया जाएगा। ठीक है, और आपको बोला जाएगा कि आपको Chi Square Test के थ्रू इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है और अपने hypothesis को टेस्ट करना है। ठीक है, तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं चलो हम देखते हैं। तो फ्रेंड्स, सॉल्यूशन में सबसे पहले ये जो डेटा दिया है इस डेटा को हम यहाँ पे लिखेंगे। ठीक है, लिखने के बाद ये हमारा होता है आर वन, ये हमारा होता है are to और ये होता है हमारा आर थ्री. ठीक है, यहाँ पे ये होता है सी वन, ये होता है सी टू और ये होता है सी थ्री। ठीक है, तो आपको फर्स्ट काम है आपका कि इस आर वन, are to और आर थ्री का टोटल निकालना। ठीक है, तो चलो मैं निकालता हूँ। देखो fifteen plus five plus twenty का मैंने टोटल किया तो फोर्टी आया, ट्वेंटी टेन और ट्वेंटी का टोटल किया तो फिफ्टी आया, ट्वेंटी फाइव फिफ्टीन और ट्वेंटी का टोटल किया तो सिक्सटी आया। ठीक है, अगेन आपको सी वन, सी टू और सी थ्री का टोटल निकालना है। ठीक है, तो फिफ्टीन, ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव का टोटल सिक्सटी आएगा, फाइव, टेन और फिफ्टीन का टोटल थर्टी आएगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी, ट्वेंटी का टोटल हमारा सिक्सटी आएगा। ठीक है, तो आपने सी कॉलम का टोटल निकाल लिया, उसके बाद आपको रो का टोटल निकालना है। ठीक है, रो और कॉलम का टोटल निकालने के बाद आपको निकालना है ग्रैंड टोटल। ग्रैंड टोटल कैसे निकलता है, देखो इस ये जो टोटल है इन सबको ऐड करना है। जैसे देखो फोर्टी, फिफ्टी और सिक्सटी को मैं ऐड करूँगा तो वन फिफ्टी आएगा। ठीक है, तो ये हमारा ग्रैंड टोटल होगा। आप इधर से भी ऐड करोगे तो वन फिफ्टी ही आएगा। ठीक है, तो आपको रो का टोटल निकालना है, कॉलम का टोटल निकालना है, उसके बाद आपको ग्रैंड टोटल निकालना है। ठीक है, इतना निकालने के बाद आपको ओ की वैल्यू ई की वैल्यू, ठीक है, और फिर ओ माइनस ई की वैल्यू, ठीक है, फिर ओ माइनस ई का स्क्वायर, ठीक है, ये सभी वैल्यू आपको कैलकुलेट करना है। तो फ्रेंड देखो यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी दिया गया है, ठीक है, जैसे 15, 20, 25, 5, 10, 15 और 20, 20, 20, ठीक है, ये हमारा है ओ की वैल्यू, ठीक है। तो इस वैल्यू को हम लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो मैंने देखो यहाँ पे ओ का वैल्यू लिख लिया। उसके बाद ओ की वैल्यू से आपको ई की वैल्यू कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो ई की वैल्यू कैलकुलेट कैसे होगा आपको, जैसे मान लो हमें 15 के लिए ई का वैल्यू कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा 40 मल्टीप्लाई 60 डिवाइड बाई 150, ये हमारा आएगा 16, ये हमारा ई की वैल्यू होगा 15 के लिए, ठीक है। ऐसा ही मैं 20 के लिए कैलकुलेट करूँगा, ठीक है। तो ये वैल्यू देखो फ्रेंड 15 के लिए मेरा ई की वैल्यू कैलकुलेट करने का तरीका होता है कि रो का टोटल और कॉलम का टोटल और डिवाइड बाई ग्रैंड टोटल मैं करता हूँ तो 15 का वैल्यू निकलता है। कहने का मतलब हुआ कि मैं देखो यहाँ पे रो का टोटल 15 के लिए 40 है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे 40 मल्टीप्लाई करूँगा। अब देखो कॉलम के लिए 15 का मेरा टोटल है 60, ठीक है, तो मैं यहाँ पे 60 लिखूँगा, ठीक है, और फिर मैं इसको डिवाइड करूँगा ग्रैंड टोटल से, मतलब कि 150 से, 150 से मैं डिवाइड करूँगा तो मेरा यहाँ पे वैल्यू आएगा 16, ठीक है। तो ये हमारा बनेगा ई की वैल्यू, ठीक है, ई की वैल्यू बनेगा सिर्फ 15 के लिए, ठीक है। तो यही वैल्यू मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है 16, ये 15 के लिए, ठीक है। अब मैं 20 के लिए कैलकुलेट करूँगा। फ्रेंड देखो अब मैं 20 के लिए निकाल रहा हूँ ई की वैल्यू, ठीक है। तो देखो 20 के लिए मेरा आर का टोटल है 50, ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा 50 मल्टीप्लाई और देखो कॉलम का टोटल है मेरा 60, ठीक है, तो मेरा यहाँ पे आएगा 60 और divide by grand total, grand total 150, ठीक है, तो मेरा यहाँ पे 150 आएगा। इसको मैं सिंप्लीफाई करूँगा तो मेरा यहाँ पे आएगा 20, ठीक है। तो यह 20 होगा हमारा ई की वैल्यू, ठीक है, इस 20 के लिए, ठीक है। तो यही 20 में, तो यही 20 मैं यहाँ पे लिखूँगा इस 20 के लिए हमारा ई का वैल्यू, ठीक है। इसी टाइप से करके आपको 25 के लिए कैलकुलेट करना है, 5 के लिए, 10 के लिए, 15 के लिए, 20 के लिए, 20 के लिए और 20 के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड इस टाइप से करके आपको ई की वैल्यू निकालना है, ठीक है। ये होता है हमारा एक्सपेक्टेड वैल्यू, ठीक है। अब उसके बाद ओ माइनस ई की वैल्यू आपको निकालना है, ठीक है। तो आपको एक नया कॉलम बनाना है। अब ओ माइनस ई की वैल्यू कैसे निकलेगा, देखो यहाँ पे 15 में से मैं माइनस करूँगा 16 को, तो हमारा ओ माइनस ई का वैल्यू निकलेगा, ठीक है। तो देखो ओ का वैल्यू मेरा है 15, तो मैं यहाँ रखूँगा यहाँ पे 15, ठीक है, और ई की वैल्यू है मेरा 16, ठीक है, तो मैं यहाँ पे रखूँगा 16, इसमें से माइनस करूँगा तो माइनस वन आएगा, ठीक है। फिर अगेन ओ की वैल्यू है देखो मेरा 20, ठीक है, तो इस 20 में से मैं माइनस करूँगा, ई की वैल्यू कितना है, ई की वैल्यू है 20, ठीक है, तो टोटल में से 20 जाएगा तो मेरा जीरो आएगा।
ठीक है, इस टाइप से करके आपको ओ माइनस सी की वैल्यू निकालना है। ठीक है, अब उसके बाद ओ माइनस ई का स्क्वायर निकालना है, मतलब कि ये जो वैल्यू आपने कैलकुलेट किया है इसको आपको स्क्वायर करना है। ठीक है, ओ माइनस ई की वैल्यू को। ठीक है, जैसे देखो माइनस वन का स्क्वायर किया तो वन आया, जीरो का स्क्वायर किया तो जीरो आया, वन का स्क्वायर किया तो वन, थ्री का माइनस का स्क्वायर किया तो नाइन आया। ठीक है, ओ माइनस ई का स्क्वायर आपने निकाल दिया। उसके बाद आपको निकालना है ओ माइनस ई का स्क्वायर डिवाइड बाई ई। ठीक है, मतलब कि आपका ओ माइनस ई का जो स्क्वायर है, मतलब कि ये वैल्यू है, इस वैल्यू को आपको डिवाइड करना है ई की वैल्यू से। ई की वैल्यू मेरा क्या है, सिक्सटीन है। ठीक है, तो सिक्सटीन से मैं डिवाइड करूँगा तो वन डिवाइड बाई सिक्सटीन करूँगा तो जीरो पॉइंट जीरो सिक्स आएगा। ठीक है, अगेन मेरा देखो ओ माइनस ई का स्क्वायर की वैल्यू है जीरो। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे जीरो रखा, डिवाइड किया और ई की वैल्यू, ई की वैल्यू देखो ये कितना है, ई की वैल्यू है मेरा ट्वेंटी। ठीक है, तो मैं यहाँ पे ट्वेंटी से डिवाइड करूँगा। ठीक है, तो मेरा यहाँ पे जीरो आएगा वैल्यू। ठीक है, इस टाइप से कैलकुलेट करके आपको निकालना है ओ माइनस ई का स्क्वायर डिवाइड बाई ई की वैल्यू। ठीक है, उसके बाद आपको टोटल निकालना है ओ माइनस ई का स्क्वायर डिवाइड बाई ई का समीशन करना है, मतलब कि इन सभी वैल्यू को आपको ऐड करना है, तो आपको टोटल मिलेगा थ्री पॉइंट सिक्सटी थ्री। ठीक है, अब देखो फ्रेंड यहाँ पे आपको काई स्क्वायर कैलकुलेटेड वैल्यू आपको मिला है थ्री पॉइंट सिक्स थ्री। ठीक है, और उसके बाद देखो आपको टेबुलर वैल्यू दिया है क्वेश्चन में। फ्रेंड देखो five percent level of significance पर आपका काई स्क्वायर का वैल्यू दिया है टेबुलर वैल्यू nine point four eight seven seven three. ठीक है, तो ये हमारा टेबुलर वैल्यू होता है। ठीक है, तो मैं तो मैं यहाँ पे लिखूँगा टेबुलर वैल्यू। ठीक है, अब मैं इन दोनों में कंपेयर करूँगा और देखूँगा कि चेक करूँगा कि क्या मेरा कैलकुलेटेड वैल्यू लेस देन है या फिर ग्रेटर देन है टेबुलर वैल्यू से। ठीक है, तो देखो यहाँ पे थ्री पॉइंट सिक्स थ्री है मेरा कैलकुलेटेड वैल्यू और nine point four eight seven है मेरा टेबुलर वैल्यू। ठीक है, तो देखो यहाँ पे कैलकुलेटेड वैल्यू जो है मेरा स्मॉल है, मतलब कि छोटा है टेबुलर वैल्यू से, मतलब कि देखो यहाँ पे थ्री पॉइंट सिक्स थ्री छोटा है नाइन पॉइंट फोर एट सेवन से। ठीक है, तो अगर हमारा वैल्यू टेबुलर वैल्यू से छोटा आता है, मतलब कि कैलकुलेटेड वैल्यू छोटा आता है टेबुलर वैल्यू से, तो मैं क्या करता हूँ, एच ओ को एक्सेप्ट करता हूँ, मतलब कि Null Hypothesis को एक्सेप्ट करता हूँ। ठीक है, अगर लेट से मान लो यहाँ से nine point four eight seven से मेरा ये कैलकुलेटेड वैल्यू बड़ा आता, तो मैं क्या करता, यहाँ पे Null Hypothesis को रिजेक्ट करता। ठीक है, तो फ्रेंड ये मेरा आंसर होगा। ठीक है फ्रेंड, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.